अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हबीब लोधी, कॉपी डॉट पी के के प्लेटफॉर्म पर आपको खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको इसके प्रिंटर्स के तमाम कवर्स ओपन करना सिखाऊंगा, किस तरह ओपन किया जाता है और किस तरह उसको दोबारा बिठाया जाता है। एक फार्मूला जो आप याद रखेंगे हमेशा वो ये है कि जो चीज़ सबसे पहले आपने ओपन करनी है उसको सबसे एंड में आपने क्लोज करना है। ज़्यादातर देखिए दो तरह के स्क्रू आपने यूज़ करने हैं स्क्रू ड्राइवर, एक तो फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर और दूसरा फ्लैट। चलिए जी, इसको ओपन करना शुरू करते हैं। सबसे पहले आप इसका टोनर निकाल लेंगे। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि जब भी आप printer ओपन करेंगे तो आपने उसके फिजिकली चारों तरफ अच्छी तरह नज़र मारनी है कि आपको नज़र आ जाए कि कहाँ से printer ने ओपन होना है। तो आपको कुछ लॉक्स नज़र आएंगे और वो देखकर आप अच्छी तरह इसको ओपन कर सकते हैं। बहरहाल मैं आपको अभी ये ओपन करके बताता हूँ। ये देख लीजिए, ये लाइंस आपको नज़र आ रही हैं दो, यहाँ से कहीं ना कहीं आपको क्लू मिल जाएगा कि यहाँ से आपने इसको ओपन करना है। ये देखिए, जब आप बिल्कुल ठीक है, जैसे ही आप उसको लेफ्ट साइड पे मूव करते हैं तो वो थोड़ा सा लॉक इसके ओपन हो जाते हैं। जब एक दफ़ा किसी भी printer को आप ओपन कर लेते हैं तो उस printer को ओपन करने के बाद आपको अंदाज़ा हो जाता है कि ये printer इस तरह ओपन होगा। फिर आपकी प्रैक्टिस जब हो जाती है तो प्रैक्टिस मेक अ परफेक्ट। इस लॉक्स को ये देखिए, printer के अंदर जो लॉक्स होते हैं, जब आप printer को ओपन कर लेते हैं तो आप उन लॉक्स का एहतियात करें। printer को खोलने के लिए ये जगह है, इस यहाँ से आपने इसको प्रेस करना है ताकि ये इजीली बाहर निकल आए। कहीं पर भी आपने एक्स्ट्रा फोर्स यूज़ नहीं करनी, एक्स्ट्रा जोर नहीं लगाना। जहाँ पर आपका एक्स्ट्रा फोर्स लग रही है, इट्स मीन कि कोई काम गलत हो रहा है और वो डैमेज हो सकता है, वहाँ से ब्रोकन हो सकता है। ये साइड, इस साइड पर भी कुछ लॉक्स होते हैं जो आप एक दफ़ा ओपन करेंगे तो ये अब आपको मैं कवर दिखाता हूँ कि कवर में लॉक्स कहाँ कहाँ होते हैं। देखिए, ये लॉक्स हैं, ये यहाँ से, यहाँ से, ये जिसके अंदर ये फिक्स हुआ होता है। आपके सामने हमने printer ओपन किया। अब ये printer ओपन करने के बाद आपके सामने एक बोर्ड नज़र आ रहा है आपको। इस बोर्ड पर ये देखें, ये फॉर्मेटर बोर्ड कहलाता है। फॉर्मेटर बोर्ड कह लें, printer बोर्ड कह लें, या इसको आप कह सकते हैं कि इंटरफेस बोर्ड। इसके अलावा इसको मदर बोर्ड भी कह सकते हैं आप printer का। इसमें देख लीजिए आपको यूएसबी और पैरेलल पोर्ट नज़र आ रही है। इसमें एक नेटवर्क पोर्ट भी होती है जो कि नेटवर्क printer में होती है। चूँकि ये मॉडल सिंपल है, नेटवर्क नहीं है, इसलिए इसके अंदर यूएसबी और पैरेलल पोर्ट है। सेकंड हम आते हैं आपके इसकी रिले की तरफ। ये एक रिले लगी हुई होती है जो इसके डोर को एंगेज करती है। ये देखें, मैं आपको डोर ओपन करके बताता हूँ कि ये डोर ओपन करते हैं तो ये देखें, ये एक रिले है जो इसको एंगेज कर रही है। स्विच कह लें आप इसे, ये स्विच है जो इसको इंगेज कर रहा है। ये एक सोलोनाइट है, सोलोनाइट इस क्लच को एक जो है ऑपरेट करवाती है, टाइमिंग पर बताती है कि कहाँ से पेपर कहाँ ट्रैवल हो गया और उसके बाद फ़ौरन से इसे सिग्नल मिलते हैं और वो ट्रैवल पेपर मज़ीद आगे ट्रैवल हो जाता है। अब मैं आता हूँ इसकी अर्थ की तरफ, जो कि एक पीसीआर को अर्थ कर रहा होता है या इसके ड्रम यूनिट को यहाँ से अर्थ कर रहा होता है। अगर इस पतरी पर कहीं पर कचरा हो या कोई टोनर्स वगैरह आपके चिपका हुआ हो या कोई और पर्टिकुलर ऐसे जो कि इसको प्रॉब्लम करते हैं तो ग्राउंड की प्रॉब्लम आ सकती है। ग्राउंड मीन्स के आपके पेपर पर एक लेयर सी आ जाती है प्रिंट की, जो कि बैड प्रिंट या आप कह लें कि एक धुंधलापन सा आ जाता है, या फिर प्रिंट पर ऐसा लगता है कि जैसे किसी ने अजीब से, मैं आपको आगे जाके इसकी पिक्चर्स भी दिखाऊंगा किस किस्म की प्रॉब्लम इसकी वजह से आ सकती है। ये जो असेंबली है ये कंप्लीट जो है ना आपके बाईपास को ऑपरेट कर रही होती है। बाईपास को ऑपरेट करके बताती है कि इस साइज़ का पेपर है, इस पेपर ने यहाँ तक ट्रैवल किया, उसके बाद सिग्नल वो आगे देती है कि एग्जैक्ट अगर ये असेंबली ख़राब होगी तो इसमें प्रॉब्लम आ सकती है, आपके पेपर साइज़ को ये सही से रीड नहीं करेगी, पेपर जैमिंग आएगी, वो प्रॉपर बता नहीं सकेगी कि पेपर साइज़ किस साइज़ का इसके अंदर से ट्रैवल करके गया है, तो उसकी वजह से जैमिंग आ सकती है। अगर इसकी बात करें आप तो यहाँ पर अगर पेपर साइज़ जब भी इसके gears वगैरह जो आप देख रहे हैं इसमें एक टीथ बने हुए हैं, ये gears वगैरह जब ख़राब होते हैं तो उसकी वजह से भी जैमिंग आ सकती है, प्रॉब्लम आ सकती है। इसमें जितने भी गियर हैं वो एक टेफ्लॉन टाइप के बने हुए हैं और टेफ्लॉन मटेरियल यूज़ हुआ हुआ है, उससे ये बने हुए हैं। और ये जब चलते हैं तो बहुत ज़्यादा अगर पेपर साइज़ आपका सही नहीं है या आप पेपर को जैम कर रहा है या पेपर बहुत मोटे साइज़ का हो गया तो ये घिस भी सकते हैं, मतलब रफ़ हो सकते हैं, ख़राब हो सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम आ सकती है। ये जितने भी गियर है ये असेंबली इसके बाईपास को ट्रैवल करवा रही है। ये जो आप देख रहे हैं इसकी केबल ये आ रही है इसकी पावर सप्लाई से, जो कि इस बोर्ड को पावर सप्लाई मुहैया कर रही है और इसके इसको मुख्तलिफ सिग्नल्स दे रही है कि फ़लाँ जगह पर इसके किसी भी यूनिट को जो वोल्टेज चाहिए, वाट्स चाहिए, वो इसको यहाँ से सप्लाई कर रही है। इसको ऑपरेट करने के लिए यहाँ पर एक आप देख रहे हैं कि केबल लगी हुई है, ये केबल यहाँ से ट्रैवल करके इसी बोर्ड में आती है। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम हो तो इस बोर्ड में भी प्रॉब्लम हो सकती है। नेक्स्ट आते हैं इसके एक एलडी यूनिट होता है जो कि लेज़र यूनिट कहलाता है, लेज़र डायोड यूनिट। वो यूनिट बेसिकली उसका काम यह है कि वो आपके जो प्रिंट है उसको ट्रैवल करवा रहा होता है आपके ड्रम यूनिट पर, यानी कि जो इमेज बन रहा है वो उसी के ज़रिए बनता है। और एलडी की ये केबल्स हैं जो यहाँ पर बोर्ड पर लग रही हैं। आपके printer में अक्सर प्रिंटर्स में प्रॉब्लम आती है कि उसका जब सेल्फ प्रिंट लेते हैं तो वो प्रिंट आता है और जब उसको printer से प्रिंट देने की कोशिश करते हैं तो प्रिंट नहीं आता। तो ज़्यादातर प्रॉब्लम इसी बोर्ड की होती है, फॉर्मेटर बोर्ड की। जितनी आप देख रहे हैं आईसी लगी हुई हैं, इन सब में जो प्रॉब्लम आती है वो यही आती है कि आपका printer फिजिकली तो ऑन होता है, सेल्फ प्रिंट ले सकते हैं आप, लेकिन जब आप printer से प्रिंट लेते हैं तो इसमें कोई भी एक आईसी ख़राब हो सकती है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम होती है। और ये आईसीज़ आप बोर्ड ही चेंज करना पड़ता है ज़्यादातर, क्योंकि ये रिपेयरेबल नहीं है। अब हम इसके जो लेफ्ट राइट साइड पे आपके जो यूनिट है, मैं उसके बारे में अब आपसे बात करूंगा कि ये यूनिट आप देख रहे हैं कि इस साइड का हमने कवर ओपन किया है तो यहाँ पर आपको एक एग्जॉस्ट फ़ैन नज़र आएगा, जिसका मैंने आपको बताया है कि इसकी जो हीट प्रोड्यूस करता है इसका फ्यूजिंग यूनिट, उस हीट को ये यहाँ से एग्जॉस्ट करता है। इसके साथ आप कुछ गेयर देख रहे हैं जो कि गेयर लगे हुए हैं, जो इसके फ्यूज़र यूनिट को ड्राइव कर रहे हैं। इन गेयर्स में भी अगर कोई प्रॉब्लम आएगी, ये गेयर घिसेंगे या गेयर गेयर्स में कोई पर्टिकुलर वगैरह बंक्स वगैरह आ जाएंगे तो ये प्रॉब्लम कर सकता है कुछ भी। मतलब गेयर अगर ख़राब है, डैमेज है कहीं से, तो ये इसकी जैमिंग आ सकती है या फ्यूज़र में आपके क्रिंकल आ सकते हैं, फ्यूज़र यूनिट आपका ख़राब हो सकता है, कोई भी प्रॉब्लम इधर से प्रोड्यूस हो सकती है। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट इसके देख रहे हैं आप, ये यूनिट जो है इसके नीचे आपकी जो पीसीआर यूनिट है, जो आपका फोटो कंडक्टर यूनिट कह लें आप, या इसके जो printer कार्ट्रिज को जो चलाता है, मूव करता है, या प्रिंटिंग प्रोसेस जो शुरू होता है, इसके अंदर सारा मैकेनिज्म इसी यूनिट के अंदर है। चूँकि printer के अभी मैं डीप में नहीं जा रहा तो आपको मोटी मोटी चीज़ें बताऊँगा ताकि आप कम से कम एटलीस्ट आपको पता लग सके जो मैंने रिपेयरिंग करने लगा हूँ उसके अंदर क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको जो मजीद वीडियोज़ आएंगी उसके अंदर मैं आपको हर चीज़ के बारे में one by one step by step छोटी मोटी चीज़ के बारे में आपको जो इसके अंदर हैं यूनिट्स उसके बारे में बताऊंगा। ये इसका पैनल बोर्ड है। यहाँ पर इसको आप देख रहे हैं कि पावर्स हैं, कुछ इसकी आउट हो रही हैं, कुछ इन हो रही हैं। ये तमाम इसको यहाँ से पैनल को और बोर्ड को और इसके पावर सप्लाई तक सिग्नल यहाँ से मूव होते हैं। कहीं भी आप इसके देख सकते हैं, एग्जॉस्ट में भी जा रहा है इसका यहाँ से केबल, इसके अलावा पावर सप्लाई में भी जा रही है, मदरबोर्ड में भी जा रही है और इसके पैनल में भी जा रही हैं। अब ये ये जो यूनिट आप देख रहे हैं, ये इसका आप समझ लें कि पेपर पावर पावर यूनिट है, जहाँ से पावर आप ऑन ऑफ करते हैं और यहाँ से फीडिंग असम्बली स्टार्ट हो जाती है। ये आप गेयर्स जो आपको नज़र आ रहे हैं वो गेयर्स जो हैं ये इसी की फीडिंग असम्बली के गेयर हैं जो कि पेपर को फीड करवा रही है। पेपर को वहाँ से पिक करके फीड करके और आप इसको आगे की तरफ ट्रैवल करवाते हैं। ये पूरा यूनिट इसी में इस्तेमाल होता है। इसमें भी एक क्लच लगा हुआ होता है और सनलाइट लगी हुई होती है जो इसको ऑपरेट करवाती है। यहीं से ट्रैवल होकर पेपर आगे जा रहा होता है। जब भी आपका पेपर ट्रैवल करता है तो पेपर की जैमिंग से ही आपको पता लग जाता है कि कहाँ पर पेपर जैम हो रहा है। पेपर ने ट्रैवल किया, अगर पेपर फीडिंग रूलर से निकल गया, निकलने के बाद उसने यहाँ पर आकर, यानी कि इसकी जो printer पाथ है जहाँ पर आपका कॉटेज लगा हुआ है, अगर यहाँ पर इसने आके कोई प्रॉब्लम की है, यहाँ पर जैम हुआ है, तो आप देखेंगे कि वहाँ पर किस वजह से जैम हुआ। अगर तो आपको नज़र आता है कि फिजिकली कोई चीज़ नहीं फंसी हुई या पेपर का कोई टुकड़ा नहीं है, कोई पिन नहीं है, तो फिर आप उसी को चेक करेंगे कि वहीं पर जो है आपका हो सकता है क्लच या कोई सनलाइट काम ना करी हो या कोई गेयर वहाँ पर डैमेज है उसकी वजह से यहाँ पर जैम हुआ। अगर वहाँ से भी ट्रैवल करके आगे चला जाता है और आपका पेपर आ जाता है एग्जिट यूनिट की तरफ, फ्यूजिंग यूनिट की तरफ, तो फिर आप इस असम्बली को चेक करेंगे कि यहाँ पर कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, यहाँ पर तो कोई गेयर ख़राब नहीं है या क्लच ख़राब नहीं है या कोई सनलाइट काम नहीं कर रही है। अब देखिए, क्योंकि मेरे पास ये printer विदाउट डुप्लेक्स है, अगर ये डुप्लेक्स यूनिट होता, डुप्लेक्स printer होता, तो यहाँ पर इसकी जो गेयर्स लगे हुए हैं या जो पुलीज लगी हुई है, गेयर लगे हुए हैं, ये थोड़े मुख्तलिफ होते, इनकी जो डायमेंशन है या इनकी जो डिज़ाइनिंग है वो थोड़ी सी मुख्तलिफ होती। पावर पाथ के अंदर आपके ऑन ऑफ और इसके अलावा जहाँ से आप पावर इसको इनपुट देते हैं वो ये, ये वाला पाथ है, यहाँ से कोई तार अगर आपकी डैमेज है या आपकी कोई तार कटी हुई है या किसी वजह से कोई यहाँ भी प्रॉब्लम आ सकती है पावर्स के हवाले से। कई प्रिंटर्स आप देखते होंगे कि उसके अंदर दो दो तीन तीन ट्रे लगी हुई है। तो, तो ये जो यूनिट है, ये जिसका मैं आपको निशानदेही करवा रहा हूँ, ये बेसिकली आप कोई एक्सटर्नल ट्रे लगाना चाहते हैं तो उसके लिए second tray, third tray, fourth tray, उसके लिए यही यहाँ से देख के आपको परेशान नहीं होना, यही चीज़ें यहीं से आगे मज़ीद इसमें एक्सटेंड कर सकते हैं आप इसके ट्रे में। जी तो दोस्तों, आपको हमने जितने कंपोनेंट इसके कवर्स वगैरह खोल के दिखाए, आपको बात समझ में आ गई होगी। इसी तरह से आपने ओपन करना है। कुछ दोस्तों के जहन में बड़े सवालात आते हैं कि प्रिंटर्स तो सब मुख्तलिफ होते हैं। बिल्कुल ठीक है कि हर ब्रांड का अपनी अपनी ब्रांडेड और अपने अपने हिसाब से डिज़ाइन किया जाता है प्रिंटर्स को, लेकिन उनकी बेसिक यही है, ओपन करने के तरीका, उसको कॉपी प्रोसेस सबका एक जैसा ही है। तो आप हमारे पास जो अवेलेबल है हम उसके बारे में इंशाल्लाह आपको ट्रेनिंग देंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम कोशिश करेंगे आपको तमाम प्रिंटर्स के बारे में थोड़ी थोड़ी इन्फॉर्मेशन दें जो मेरी आगे आने वाली वीडियोस हैं। तो फिलहाल कॉपी डॉट Pk से मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।